हरे कृष्णा ट्रेडर्स मैं आज यहां पे कुछ लाइव ट्रेड करूंगा वो भी कैंडल को रीड करते हुए एक एक कैंडल को साइकोलोजी को समझाते हुए मैं इस चार्ट पे आज लाइव ट्रेडिंग करने वाला हूं और आपको बहुत ज्यादा मैं नौलिज दूंग कर आज इस वीडियो में तो इस वीडियो को पूरा ज़रोड देखने आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा स्रीजिस हो तो वह नमबर आपके लिए ही है तो आप जरूर कॉंटैक्ट करें दो मंथ लगता है ट्रेडर बनने में अगर आप सही से सीखो तो मंत लगता है काफी लोग कहते के मुझे ट्रेडिंग सेखने में 2 साल लग औह चार साल लगता नहीं है सीखने में तो बस बस दो से 3 मंत लगता है आपको सही representation मिल गया तो आपको 2 मंत हीए लगते हैं तो अगर आप सीखना चाहते हैं स्ीखना चाहते और तो आप बिल्कुल कॉंटेट कर सकते हैं हमारे नमबर पर एक एक चीज बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक ले जाएंगे वह भी प्रॉपर गाइडेंस के साथ तो स्टार्ट करते हैं यहां पर देखते हैं तो यहां पर सबसे पहले हम लोग मार्केट का ट्रेंड और स्ट्रक्चर देखते हैं तो स्ट्रक्चर देखो लोवर लोवर हाई बन रहा है लोवर लोवर हाई का स्ट्रक्चर है तो यहां पर देखते हैं मार्केट क्या कर रही ह ओके तो यहांपे है lower low lower high इजैसे यह बना हमारा lower low और यहां से गया lower high तो यह पर एक तार्गेट होता है यहांपे यहां पर दिखे trac तो अगर मार्केट को अगेन लोवर लो बनाना तो चांसे यहां से अगेन मार्केट ऐसे नीचे जाएगी ठीक है तो देखते हैं यहां पर क्या होता है ओके तो मैंने यहां पर डाउन की ट्रेड लूँगा तो मैंने यहां पर डाउन की ट्रेड ली थोरी बहुत ज्यादा नीचे लग गई है बट यहां पर मार्केट को अब नीचे ही जाना चाहिए इसके पीछे का देखो रीजन क्या है मैंने क्या बताया था यहां बन रहा है lower low ओके तो यहां से उपर गया lower high ठीक है तो अब मेरा यहां पे lower high का target भी बैठ रहा है तो अब मेरा expectation है यहां से again जाना है नीचे lower low के तरफ ठीक है अब एक seller candle आया मैं पहले तो इसको रेज कर देता हूँ देखो अब देखो यहां पर यह वाला एक seller candle आया और यह seller candle अभी भी देखो buyer से weak है तो buyer को यहां पर ही आ जाना चाहिए था लेकिन again seller अपने body को increase करके आ रहे है तो यानि कि अब next पर again market नीचे अब देखो next पर again seller body एक minute यहां पर एक trade बन रही है इस पर भी मुझे डाउन की trade करनी थी लेकिन यह मेरी मिस हो गई को कि मैं आप लोगों को समझा रहा था ठीक है मैं दोनों का logic बता दूंगा आपको यह भी मेरा ट्रेट था तो मैं दोनों का आपको logic बता देता दोनों इस पर ही मैं करता है लेकिन मैं समझाते वी रह गया और यह मेरी मिस हो गया तो मैं आपको दोनों समझाता हूं पहला मेरा ट्रेट था यह वाला मैंने क्या वाला पीछे से ऐसे lower low बन रहा है और यह lower है अपने target पर जा चुका है तो अब मेरा expectation है यहां से lower low बनने का ठीक है अब क्या हुआ एक seller candle आए और यह seller अभी भी देखो buyer से weak है तो इस पर seller को इस पर buyer आ सकते थे लेकिन again देखो seller body increase करके जा रहे है और plus target भी यह से confirm कर रहा है कि market अब नीचे जाएगी इसलिए मैंने इस पर trade किया अब इसके बाद मैं next पर इस पर क्यों करता कि मेरा expectation है यहां से lower low बनने का और plus हमारा support level में भी gap है और यह जो candle यह अब यह काफी strong है अभी seller बहुत strong है इसलिए मुझे इस पर भी करना था तो ऐससे आपक आपको sign हो ले जब तक आप एके candle को नई समझ पाते हो तो आप किस बेसिस पर बोल सकते हो कि आप trader हो ट्रेडर मतलब क्या हो गया जो candle को पर सके जो एके candle को समझ सके ही candle में हमसे कहना क्या चाहती हूं कि यह charts किस से बन रहा है candle से buyer और seller candle से अगर आप buyer seller candle को समझ नहीं रहा तो आप trader की इस basis पर खुद को कह रहे हो अगर आपको professional trader बना तो आपको एके candle को read करना आना चाहिए और एके candle को read करने के लिए भी बहुत सारे topics पढ़ने पड़ते हैं जैसे market structure हो गया power हो गया swing low swing high wix reading danger zone target deep level age यह सब पर के ही आप candle को इस तरीके से read कर पागो तो यह सब हम तो यह यहां पर डाल दूंगा तो problem क्या होगा वह topic तो मैंने यहां पर डाल दी बट केवल मेरा एक गहंटा का वह video देखें जासे कि मेरा एक आप अप्लाइ करो कुछ और आपका आप और लॉस करोगे इसलिए वह सब एडवांस टॉपिक बीना गाइडनेंस और बीना गुरू के नहीं समझा जाता है लेकिन यह सब कोई समझते नहीं है और मेरे पास काफी सारे लोग आसा के बोलते कि सर मैंने वहां पे इतने महंगे क स्कैम कर दिया तो मैं उनसे पूछता हूं स्कैम क्या उसने आपको दस रिकॉर्डिड वीडियो दी कुछी स्टाइक रिकॉर्ड वीडियो दिया तो बोले वह स्कैम आप खूद होना चाहते हूं कि आप कोस्टिंग नहीं करते हैं आप ऐसा सवाल करो इंजिनियर डॉक्ट हमिल और यहां पर यहां पर मुझे नहीं बनाया है यानि कि यह हाई मुझे नहीं बनाया तो यह मुझे दिखा रहा है कि buyer यहाँ पर interested नहीं है तो और again यहाँ पर buyer ने अपना weakness दिखा दिया seller ने पहले high नहीं बनाया यानि कि इस candle में buyer interested नहीं है यह high मुझे दिखाता है buyer interested है अब इस buyer ने खुद को weak कर दिया buyer ने आपर क्यों weak किया वाइर चाहते है यहाँ से seller और नीच आए lower low बनाने लेकिन इस candle low भी नहीं बनाया यानि कि buyer तो खुद को weak कर लिये लेकिन low नहीं बनाया यानि कि seller भी interested नहीं क्योंकि देखो इस candle का reaction कैसा होगा यह open होता ही उपर गया यह नीचे गया ही नहीं और नीचे किसके करने जाता है seller करने लेकिन अगर यह नीचे नहीं गया आने कि इस candle में seller भी interested नहीं बायर भी interested नहीं तो अगर नेक्स पे तो यहां पर हमें confirmation लेने का wait करना पड़ेगा अगर नेक्स पे seller इंगल्फ करें तो मैं डाउन के जाओंगा और अगर देखते हैं और बायर आते तो मैं आपर देखना पड़ेगा मुझे अगर यहां पर स्ट्रॉंग होकर के आ रहे हैं तो अब यहां पर एक रिट मुझे बस यहां पर अगर यहां पर स्ट्रॉंग होकर के आएं तो मैंने यहां पर अपकी ट्रेड लगा दी है इस बॉडी लेवल के नीचे आने पर मुझे इस बॉडी लेवल पर मुझे ट्रेड लगानी है इस बॉडी लेवल पर मैंने ट्रेड लगाई है इस बॉडी लेवल पर हलकी से उपर लग गई है लेकिन इस बॉडी लेवल मुझे लगाना था हलकी से उपर लग गई इसके पीछे का देखो logic क्या है मैंने क्या logic लगाया है पहले माई यह सब जो मैंने drawing किया है जो उसको मैंने मिटार देता हूँ ठीक है इसके पीछे का देखो logic देखो logic यह है कि पहले देखो पहले आपे seller आए बीना high बना कर यानि कि buyer interested नहीं है अब next पर buyer ने खुद को week कर लिया buyer ने खुद को week क्या यानि कि seller buyer चाहते थे कि seller अब तुम आओ market में buyer यहीछा थे तभी तो buyer ने वीक लेकिन इस buyer ने low भी नहीं बनाया यानि कि buyer ने खुद को तो weak कर लिया लेकिन seller भी इंट्रेस्टेट नहीं जब भी ऐसा हुना तो एक candle का वेट कर लो अगर next पैसे seller candle आता इंगल्फ कर जैता तो मैं down जाता लेकि next पे buyer आ गया यानि कि seller भी इंट्रेस्टेट नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पर margin of safety के साथ में गया क्योंकि इसके नीचे आने पर यहाँ पर छोटा मोटा भी सिलर candle आ सकते हैं क्योंकि यह candle काफी strong है तो एक weak seller आ सकते हैं अपना weakness दिखाने के लिए तो इस तरीके से आपको सोचना पड़ता है देख रहो मैं कैसे के candle के story बना के कर रहा हूं इसको कहते हैं इसको कहते हैं मजे किसा ट्रेड कर रहा है कि अंधेरे में चीर नहीं चलाना है कि याप यह indicator लगा लिया यह गिए दो लानिक जुसे को कट करेगा तो ट्रेड लेँ रहे है तो क्या चल रहा है इस ले लूग करेगा से जो ट्रेडिंग जिसको कहते हैं कि सीखो उसका ट्रेडिंग मनें मजे आने लगेगा अभी जो आप डडर के trade करते हैं आपका एक loss आता है तो आपके इंदर fear आ जाती है उसके अपने account को zero कर दे तो वो सब क्यूं होता है क्यूंकि आपके पास अभी clear knowledge ही नहीं है आप खुद पता नहीं कि आप trade बने ग्रीन बनेगा आप अंधेरे में तीर चला रहे हो कि मेरे इ लग या तो सही नहीं लगा तो जीरो इसलिए सीखना पड़ेगा आपको और अगर आप नहीं सीखना चाहते हो बस अभी आपको यहीं लग रहा कि नहीं नहीं मैं तो खुद से ही कर लूँगा तो अब तक आपने खुद से क्या कर लिया जीरो ही तो कियो तो आगे भी जीर होगा example है पस इतना कोई लोग समझ नहीं पाते है जो कि तुम यहांपर डाउन की ट्रेड लैता हूं ठीक है मैंने यहांपर डाऊन की ट्रेड लगा दी है कि इसके पीचे का देखो लॉजीक क्या है कि यहाँ पैणि कि यह सेडर केंड़ काफे strong है ठीक है अब यह seller candle strong आए और next पर आगे buyer candle, buyer candle क्यों आए क्योंकि यहाँ पे था एक resistance level ठीक है इसलिए buyer आगे, sorry resistance नहीं support level था यहाँ पे इसलिए buyer आगे लेकिन यह buyer low बना कर क्या है तो यह low मुझे बता रहा है कि seller interest है plus seller भी strong है और plus यह buyer की closing कहाँ पे होई है इस यहाँ पे इस level पे जहां से और रेड़ी seller आ चुके हैं यहां से seller का इक इंट्री होई है उस level पे close दिया यह low बनाकर plus seller की last candle भी strong है इसलिए मैंने यहाँ पे down की trade की तो देखते हैं यहाँ पे क्या होता है यहाँ पे yield इसलिए इस्याधेمरे ट्री के आता है तो यह trade हमारी loss हो गयी trading में आप का loss हमेशा होगा लौष को आपको क्या करना tab Ccept करना क्योंकि आप लिए कर सकते दो अगर आप आपको लगता हमेशा वीन करो यह सकता यहां पे तो यह ऐmos अपे याउंट रहा हूं तो मैं थूब भी अमांट से कर रहा हूं है कि मैं ऐसा करना मुझे इक स्टार्ट कर दी तो सब यहां पर मुझे सार ₹ करो ठीक है यहाँ आप जब भी कर दो तो प्रॉपर मनी मंक्तमर्स मैंएघ्मेंट के साथ करो ठीक है एक लॉस हो जाए तो आप अपने मनी मैनेज्मेंट के साथ चलो तो आप एक स्टेप मार्टिंगा ले लो लेकिन वह भी लोस हो जाएक आपका मनी कम है तो आप वहां पर रुक जा ओ दिन छोड़ दो अब यहां पर बायर देखो हुआ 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 है ओके तो यहां पर अगे इन बायर आ रहे हैं अगे तो बायर यहां पर काफी ज्यादा स्ट्रॉंग हो गए हैं तो यहां पर मैं अब एक कैंडल करूंग है लेकिन उसने इस लेवल को भी ब्रेक्ट किया कि आ पलस यह लो भी है तो यहां पर सेलर पैंडल वी आ सकते बायर वी आ सकता तो मैं यह थोड़ा खंफ्योंज ओ conductor में वेट करूंगा कि बायर स्ट्रॉंगली उपर जा रहे हैं कि बायर के बॉड़ी अगेन इंक्रीज हो रही है ओके तो हम दूसरे चार्ट पर देख लेते हैं किसी दूसरे चार्ट पर देखते हैं ओके तो हम दूसरे चार्ट पर देखते हैं ट्रेड लेकर ओके तो यह है यूरो यूएसडी कोई और चार्ट देखते हैं ओके तो यह यूएसडी जेपी वाई यह जीबीपी यूएसडी ओके तो यहां पर फिर से मैं जीबीपी यूएसडी पर ही आ गया हूं कि दूसरे चार्ट मुझे कोई सही नहीं लगा तो यहां पर मैंने डाउन की ट्रेड लगा दी है क्योंकि यहां पर सेलर की बौर्टी इंक्रीज़े प्लस सेलर ने हाई भी नहीं बनाया तो यहां पर मैंने डाउन की ट्रेड लगा दी तो यहां पर देखते हैं यहां पर मैंने डाउन के टेलिस लगाई ओकी देखो यह जो कैंडल आया इसने हाई नहीं बनाया यानि कि मुझे बायर का अल्रेडी इंट्रेस्ट नहीं दिख रहा है मैं यहां पर पैंसिल से दिखा देता हूँ इसने हाई नहीं बनाया यानि कि बायर अल्रेडी इंट्रेस्टेड नहीं है और फिर अगेन इसका बॉड़ी इंक्रीज हुआ एक तो इसने हाई नहीं बनाया तो मुझे पहले यहां पर बायर फेल देखें दूसरा में दूसरा बायर यहां पर ओल्रेडी buyer यहाँ पर high नहीं तो buyer interested नहीं लेकिन यह candle भी weak है यानि कि seller भी interested नहीं buyer भी interested नहीं वाई वाला logic तो यहाँ पर मैं हमेसा क्या बोलता हूँ यहाँ पर एक candle का wait कर लो अगर next पर buyer आ जाते तो मैं जाता buyer के साथ लेकि next पर seller आ गए तो मैं seller के साथ गया और देखो ये candle मेरा win हो गया अभी तक मैंने 4 trade ली है और 4 में से मेरी 3 win है ठीक है और देखते हैं हमें जल्दी से और कुछ अपर rate ही मिलती तो मैं और भी लूँगा भी यहाँ पे trade तो मैंने किस पे किस पे trade की है वो मैं आपको बता देता हूँ पहला मेरा ये trade है दूसरा जो मेरा trade है वो मैंने इस पे मुझे करना था लेकिन ये मेरा miss हो गया ठीक है फिर फिर मेरा तीसरा trade ये वाला candle है फिर इस पे मेरी loss हुई है इस पे मेरी loss हो गई फिर फिर मेरा जो ट्रेड था वो था मेरा इस वाले कैंडल पर जिस पर मेरी वीन होई तो लगभग मेरा एक दो तो आप लो और भी सीख सको कि देखो मैं को यहां पर अंदा धून ट्रेडिंग नहीं कर रहा हूं कि इंडिकेटर लगा दिया दो लाइन कट करेगा तो ऐसे ट्रेड ले लूँ मैं अपने नॉलिज़ पर अपने एक कैंडल को समझते भी ट्रेड करता हूं ठीक है तो आपको भी ऐसे ही ट्रेडर बनना ह आप अंधेरा में चाहते और प्रॉपर लॉजिक के साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो शीखते क्यों नहीं मुझे यह समझता तो आप लोग ट्रेडिंग में लाखो लाखो रुपए ऐसे ही लॉस कर देतो आप सच बता आप बीना नौलिज़ कैसे कमा लोगे कब तक कमा लो यहां पर मैं देखता हूं यहां पर मुझे जहां पर मैंने लाइल लगा है अगर मुझे यहां पर मिलेगी तो मैं ट्रेड करूंगा लेकिन नहीं तो मैं यहां पर वेट कर लूँगा मार्केट नीचे आ रहा है मैं यहां पर वेठी करूंगा क्योंकि यहां से बायर भी आ सकते हैं यहां पर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है अगर इसका बॉटी होता तो मैं समझता भी बॉटी इंक्रीज हो रहा है तो यहां पर एक्जॉसन भी हो सकता है तो वह सब्सक्राइब डिटेल में बताते हैं अपने क्लास में अपने कॉर्स वाले क्लास में इसलिए मैं आप डाउन की ट्रेट नहीं करूंगा तो अगें यहांसे बाइर आ गया है अगर में नॉर्मली इसको बॉडधिं उस्क्रीज करके तो अब समझ गया है मैं कहीं कहीं पर बॉडूस पे लेता कहीं कई पर यहां प्रमने नहीं लिया तो वही सब तो नास्य गहते हैं अगर इतना ही असान होता यहाँ पे नहीं लिया तो कहां लेना है कहां नहीं लेना वही तो समझना पड़ता है अपको बहुत कुछ समझना पड़ता है ऐसा नहीं कोई simple है लेकिन आसान नहीं है उस simple चीज़ को बनाना पड़ता है simple उसको उसको समझना पड़ेगा आपको सीखना पड़ेगा अच्छे से कि बायर देखओ आया है लो बना कर यानि कि यह बायर के इटल मुझे दिखा रहा है कि थीच है अब weißया ठीक है अगें और बायर का बॉटि इंक्रीज हो रहा है तो इस पर चांसे पर बायर आ सकते हैं बॉटि इंक्रीज हुआaciones है तो लेकिन हम करें करेंघ क्यूंकि सेलर भी अभी बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है प्लस लो मुझे सेलर के इंट्रेस को भी दिखा रहा थो यहां पिक भी और सक्ता है ठीक है तो मैं यहाँ पर वेट करूंगा सेलर केंडल आ गया है क्योंकि यह लो था सेलर केंडल अभी बेश्ट्रोंग है तो सेलर आ रहे हैं सेलर आए है हाई बना कर ठीक है तो यह हाई मुझे दिखा रहा है यहांग रहा है बायर का इंट्रेस्ट को और प्लस डवक मेंडल को अप्लसर सेलर खुद से वीक है और प्लस अस्ट्रक्चर मैंने काफ ही टाम से ने समझाए इस्ट्रक्चर जलाओ बदेखो यहां से जाना था यहां लोर एकिन यहां पर चल अब चन्सेज़ आईस से जाके मारकेट यहां से उपर वी जा सकता्य स्ट्रक्चर हो सकता है है अगर चन्सक्रण हो सकता है तो नोसे हैrip करोंगा थेक है इंडिल अधिल मितसी हो रहा तो यहां पर वेट करूंगा ठीक है निक्स पर देखेंगे अब मार्केट का चांसे मैं अभी बता देता हूं अब chances है market का ऐसे market को देख़ो ऐसे जाना था ऐसे ऐसे हैसे लेकिन आपको markets अपने दिमाग को चेंज परना पड़ता है कि market जो जो बता है उसके according खुद को change करते जाओ ठीक है बस वही आपका काम है आपको market को रीड करते जाना है और जो जो market दिखा है उसके according action लेते जाना है ठीक है एक trader वही होता है जिसको पता है कि मुझे कहां पे trade करनी है और कहां पे trade नहीं करनी है जिसको तो यहां पर मैंने लगा दी अपकी ट्रेड मैंने लगा वहां पर यहां पर देखते हैं यहां पर यहां पर यहां से मार्केट को ऊपर जाना बनाने लेकिन मार्केट नहीं बना पया फिर यहां से उपर आ गया अब मार्केट उपर जाएक कर रही है ठीक है और मैंने इस लिए होग सेलर ने और रिड़ी वीक्निस दिखा दिया प्लस मैंने इस WOODRUFF के बाद प्लॉम इस कंडल ये से इन गल्फ किया तो मैं यह नहीं कर पाया फिर इसटर से एक तो मैं यह नहीं करते हैं और मैं यह देखो यह चेक कर लें क्या है तो भाई चेक करने का क्याह जोlad you poi सीखना है रेडियो सेखने के लिए दो supports जो हम बोलेंगे जैसे बोलेंगे वैसे प्रैक्टिस करने के लिए रेडियो तो आप बिल्कुल कर सकते हैं और यह नहीं मैं आपको बोलूँगा 10-10 घंटा प्रैक्टिस करने मैं आपको एक से दो घंटा है डेली बोलूँगा लेकिन वह आपको क्वाइलिटी प्रैक्टिस करवाऊंगा यही तो फाइदा है प्रॉपर गाइडेंस का आप दो घंटा ही करोगे लेकिन आप प्रॉपर क्वाइलिटी प्रैक्टिस करोगे जिससे आपको रिजल्ट मिलेगी तो इस तरीके से आपको करना है ट्रेडिंग अभी तक मैंने कितना ट्रेड लिया यह ती मेरी पहली ट्रेड इस पे लिया था यह मेरा मिस हो गया दूसरी फिर मैंने इस पे लिया तीस तरी फिर मेरा ये ट्रेड लॉस हुआ देखो एक ट्रेड लॉस भी हो गया लॉस होता है फिर मैंने इस पे लिया विन हुआ फिर मैंने इस पे लिया इस पे नहीं मैंने इस पे लिया ये भी मेरा विन हुआ तो टोटल मैंने अभी तक छे ट्रेड ली है जिसमें से मेरी एक ट्रेड लॉसर पांस ट्रेड विन है तो यही है ट्रेडिंग लॉस तो आपका हो गए बट आपका विन ज्यादा होना चाहिए अगर आपका वीन जादा हो रहा तो आप इसली प्रोफिटेवल ट्रेडर हो ठीक है तो इस तरीके से ट्रेडिंग करना है आपको यह वीडियो अच्छी लगी है नॉलिजवल लगी है इंफर्मेटिव लगी हो ट्रेडिंग सीखना चाहते हो तो कॉंटेक्ट करो बेफिकर हो पर देते हैं अगर किसी को डाउट रहता है तो क्या है तो लाइव जूम पर देते हैं जूम पर क्लास देने के बाद हम लोग उसका रिकॉर्डिंग भी प्रोवाइड करते हैं ताकि आप लोग उससे देखर रिवाइज कर सको ठीक है और मैं वाटसप पर नमबर इसलिए हो ताकि आप मेरे से personally connect हो सको हमारा एक ग्रूप बनता है स्टूडेंट लोग का उस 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 वाटसप ग्रूप पे आप जितने चाहिए डाउट को क्लियर कर सकते हो आपको प्रॉपर गाइड किया जाएगा तो इस तरीके से कोई भी ट्रेडर बन सकता है ऐसे नहीं कि दस वीडियो देखके बन गया है तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो contact करें वीडियो अच्छी लेगे तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बाकि इसे सेर भी करें क्योंकि अब आप यह आपको पता यह जैन्मीन चैनल है यह चैनल हमने बनाया ही आप आपको ट्रेडिंग सिखाने के लिए वह भी सही तरीके से आप लोग को गाइड करते हुए तो अब यह आपका करतब है इस चैनल को बरहाना तो इस वीडियो को सेर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ सेर कीजिए बाकी मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए keep learning, keep growing ऌपको रोंग टूमार के लिए को बेंगो ऑ만े वह रह चाने को सेर कह मुनिए आपको झापको देंग साथ सेर के लिए सेर की अभू इस हो ख Arabic